Hi friends, welcome back in my YouTube channel Arun Academy. आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Arun Academy में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि है Respiration, श्वसन से आप क्या समझते हैं। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं श्वसन किसे कहते हैं और श्वसन के प्रकार। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए देखते हैं सबसे पहले Respiration, श्वसन क्या होता है। तो श्वसन किसे कहते हैं, श्वसन क्या होता है, तो सभी जीवधारी जो होते हैं वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करते हैं तथा CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस को मुक्त करते हैं। इसी प्रक्रिया को श्वसन कहा जाता है। ठीक है, तो ये हो गई हमारी सिंपल सी डेफिनेशन। चलिए अब हम देखते हैं इसकी रिएक्शन, श्वसन के रिएक्शन क्या होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है श्वसन में कि C six H twelve O six, जिसको हम क्या कहते हैं, ग्लूकोज कहते हैं, शर्करा कहते हैं, या इसी को हम भोज्य पदार्थ कहते हैं। ठीक है, ये क्या करते हैं, कार्बन ऑक्सीजन के साथ में, ठीक है, ग्लूकोज क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ में ऑक्सीकरण होता है इसका। ठीक है, या फिर हम ऐसे सीधे कह सकते हैं कि ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन कराया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है, जल बनता है और साथ में हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, तो अब इसकी सिंपल सी परिभाषा क्या हो जाएगी, चलिए देखते हैं। तो ये डेफिनेशन हम लिख सकते हैं कि ग्लूकोज के, ग्लूकोज के, या फिर हम यहाँ पर लिख सकते हैं भोज्य पदार्थ के। ठीक है, तो ग्लूकोज के ये क्या कराया गया है, अभी मैंने बताया था ऑक्सीडेशन करवाया गया, ऑक्सीकरण करवाया गया। तो हम सिंपल सीधे कह सकते हैं कि ग्लूकोज के ऑक्सीकरण को ही क्या कहते हैं, हम श्वसन कहते हैं, जिसके द्वारा क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है और हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, डेफिनेशन क्या हम लिखेंगे, चलिए देखते हैं कि ग्लूकोज के जैव रासायनिक ऑक्सीकरण को, ठीक है, ग्लूकोज के जैव रासायनिक ऑक्सीकरण को Respiration कहते हैं, यानी श्वसन कहते हैं। ठीक है, ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन के पश्चात या ऑक्सीकरण के पश्चात 673 किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ से बनता है कि श्वसन क्रिया के पश्चात हमें कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, तो 673 किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं श्वसन के प्रकार, types of Respiration. तो श्वसन दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा, पहला है वायवीय श्वसन या फिर इसी को हम कहते हैं ऑक्सी श्वसन, और सेकंड है हमारा अवायवीय या फिर अनाक्सी श्वसन। ठीक है, चलिए देखते हैं इसका पहला पॉइंट कि वायवीय श्वसन क्या होता है या फिर ऑक्सी श्वसन क्या होता है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ऑक्सी मीन्स ऑक्सीजन, अर्थात ऐसा श्वसन जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है उसे हम ऑक्सी श्वसन कहते हैं। ठीक है, तो इसमें हम क्या लिखेंगे कि ऐसा श्वसन जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज का पूर्ण रूप से ऑक्सीकरण होता है उसे हम ऑक्सी श्वसन कहते हैं। ठीक है, और ऑक्सी श्वसन जो होता है इसके फलस्वरूप हमें 673 किलो कैलोरी या फिर अगर एटीपी की बात की जाए तो अड़तीस एटीपी, ठीक है, कितनी एटीपी? अड़तीस एटीपी ऊर्जा मुक्त होती है। सेकेंड टाइप है हमारा अवायवीय श्वसन, या फिर इसे हम कहते हैं अनाक्सी श्वसन। अवायवीय श्वसन क्या होता है, अनाक्सी श्वसन क्या होता है, नाम से भी क्लियर है कि अर्थात इसमें अनाक्सी मतलब ऑक्सीजन की आवश्यकता ना हो, ठीक है। तो ऐसा श्वसन जिसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है उसे हम क्या कहते हैं, अनाक्सी श्वसन कहते हैं। और इस प्रकार के श्वसन में क्या होता है कि ग्लूकोज का पूर्ण रूप से ऑक्सीकरण नहीं हो पाता है। इसमें क्या होता है, आंशिक रूप से ऑक्सीकरण होता है, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, अनाक्सी श्वसन कहते हैं। और अनाक्सी श्वसन की बात की जाए तो इसके फलस्वरूप जो है हमें कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, टू एटीपी। कितनी, टू एटीपी। और अगर किलो कैलोरी की बात की जाए तो लगभग कितने, तेईस से लेकर सत्ताईस किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक है। तो यहाँ से दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं कि ऑक्सी श्वसन के फलस्वरूप कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, तो छह सौ तिहत्तर किलो कैलोरी, या फिर हम इसे ही कह सकते हैं क्या, थर्टी एट एटीपी, ठीक है, अड़तीस एटीपी। सेकेंड क्वेश्चन हमारा क्या बनता है कि अनाक्सी श्वसन के दौरान कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, तो अनाक्सी श्वसन के दौरान हमें कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, टू एटीपी, ठीक है, कितनी, टू एटीपी, या फिर इसे ही हम क्या कह सकते हैं, तेईस से लेकर सत्ताईस किलो कैलोरी, ठीक है, क्या कह सकते हैं, तेईस से लेकर सत्ताईस किलो कैलोरी ऊर्जा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share, comments and subscribe to our YouTube channel Arun Academy. Thanks for watching.